अभी हम आ गए हैं दर्शनी दरवाजे पे और हमारी यात्रा यहाँ से शुरू हो जाएगी। अब अभी हम बाढ़ गंगा पे आ चुके हैं। ये वह स्थान है जहाँ पे माता ने बाढ़ चला के बाढ़ गंगा प्रकट की। अभी हम चरण पादुका मंदिर पे आ गए हैं। अभी हम अर्धकुंवारी कॉम्प्लेक्स पे हैं और ग्वर्जुन दर्शन की पर्ची लेने आए हैं। और ये है पूरा मंदिर परिसर। तो अभी ग्रुप नंबर 70 चल रहा है और यहाँ भवन की पहली झलक हमें मिल गई है। ये है पार्वती भवन। तो यहाँ पे लॉकर मिल जाएगा आपको। तो यहाँ से सभी लोग दर्शन करने जाते हैं और यहाँ से वापस आते हैं। जय माता दी। अभी हम दुर्गा भवन के धर्मशाला में पहुँच गए हैं, गेट खुल गए हैं। तभी ज़िंदगी में पहली बार मैं माता रानी के एक ही दिन में दो बार दर्शन करके आया हूँ। एक बार प्राचीन गुफा से और एक बार आया हूँ नॉर्मल वाले रास्ते से। जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका Devotional Yatra की एक नई वीडियो में। अभी हम जा रहे हैं माता रानी की यात्रा पे और अभी हम कटरा चौक से निकल चुके हैं दर्शनी दरवाजे के लिए। तो हम पैदल ही जा रहे हैं यहाँ से और भीड़ है नहीं ज़्यादा इतनी। आज है 14 फरवरी, बसंत पंचमी का शुभ अवसर पे हम दर्शन करने आए माता रानी के। तो आज से फागन चालू हो जाएगा। अभी हम आ गए हैं दर्शनी दरवाजे पे और हमारी यात्रा यहाँ से शुरू हो जाएगी अब। और देखिए खाली पड़ा है आज, ज़्यादा भीड़ है नहीं अभी और बहुत मौसम बहुत ही अच्छा है यहाँ पे। तो चलिए आपको फिक्सिंग पॉइंट से आगे मिलते हैं। जय माता दी। तो यहाँ पे अभी थोड़े टाइम लग रहा है चेकिंग पॉइंट, तो रोक रखा है, धीरे धीरे एंट्री हो रही है सभी के यहाँ से। यहाँ पे आपको पीने का पानी भी मिल जाएगा। और ये पुराना रास्ता हुआ करता था, पुराने फिल्मों के गानों में देखा होगा आपने। यहाँ ऊपर से भी कई लोग यहाँ से ऊपर से आते थे और आगे से एंट्री हो जाती थी। और ये है वो रास्ता जहाँ से पहले लोग आया करते थे। तो अभी शायद ये बंद कर दिया गया है। और ये है गुलशन कुमार जी का लंगर। तो ये गुलशन कुमार जी का लंगर है। तो इसकी एंट्री आगे से है, वहाँ से एंट्री हो रही है। देखिए सामने से एंट्री है वहाँ से। और यहाँ नीचे अभी लंगर चल रहा है। तभी हम चलते हैं आगे भवन की तरफ। जय माता दी। यहाँ पे रेट लिस्ट है श्राइन बोर्ड द्वारा घोड़े पिट्ठू पालकी का। और ये है काउंटर, यहाँ पे पोनी पालकी पिट्ठू बुक होते हैं। तो आप यहाँ से बुकिंग करा के आगे जा सकते हैं भवन पे। तो सभी को यहीं से बुक करा के आगे जाना पड़ता है। अभी हम बाथिंग घाट पे आ गए हैं, गीता मंदिर का बाथिंग घाट है ये। तो चलिए आपको अंदर लेके चलते हैं, दर्शन कराते हैं बाल गंगा के।
ऐसे ही डाल ले, जिप मत लगाना, या बाजू में डाल।
जय माता दी।
जय।
अभी हम बाण गंगा पे आ चुके हैं। ये वह स्थान है जहाँ पे माता ने बाण चला के बाण गंगा प्रकट की थी और हनुमान जी को जल पिलाया था यहाँ पे। और यहाँ पे माता ने अपने केश भी धोए थे, इसलिए इस स्थान को बाल गंगा भी कहते हैं। तो अभी जल कम है बाल गंगा में, तो यहाँ से चलिए आगे मिलते हैं। जय माता दी। और ये रास्ते में पड़ता है गुरुकुल माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के अंदर आता है। ये चरण पादुका पे बना हुआ है। सच्चे दरबार की जय। चरण पादुका मंदिर थोड़ी दूर पे ही है और धूप काफ़ी तेज़ है तो पसीने आ रहे हैं अभी चलते वक्त। अभी हम चरण पादुका मंदिर पे आ गए हैं। तो ये माता का वह स्थान है जहाँ पे माता ने भैरव बाबा को पीछे मुड़ के देखा था और उनके चरणों के निशान हैं यहाँ पे। तो चलिए आपको दर्शन कराते हैं अंदर ले चल के। जय माता दी। तो हम सीढ़ियों से जा रहे हैं। फर्स्ट सीढ़ियाँ पकड़ी हमने यहाँ से, चरण पादुका मंदिर के साथ से ये मंदिर है। और यहाँ से हम सीढ़ियाँ पकड़ ले, ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी है।
जय माता दी।
जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। तो जगह जगह ऐसे मसाज सेंटर बने हैं, अगर आप थक जाते हैं तो मसाज भी करा सकते हैं यहाँ पे। तो अभी हम यहाँ से आए हैं और ये सीढ़ियाँ आ रही हैं नीचे से। यहाँ से अभी हमें जाना है ऊपर। आगे से सीढ़ियाँ भी स्टार्ट होती हैं और पैदल वाला रास्ता भी है। और ये बीकानेर वाला है, यहाँ पे आपको कुछ खाना पीना है तो खा सकते हैं। तो चलिए अभी हम चलते हैं ऊपर अर्धकुंवारी भवन के लिए। जय माता दी। अभी हम फिर से सीढ़ियाँ चढ़ेंगे और ये सीढ़ियों की संख्या 526 है, तो काफ़ी ज़्यादा होने वाली है सीढ़ियाँ। तो चलिए चलते हैं। जय माता दी।
अभी हम 115 सीढ़ियाँ चढ़ के आ रहे हैं और अर्धकुंवारी भवन सामने दिख रहा है। अभी हम 165 सीढ़ियों से जाने वाले हैं, तो अर्धकुंवारी भवन के पास पहुंचने वाले हैं कुछ ही देर में। और ये है अर्धकुंवारी भवन। तो लगभग 2:30 बज गए हैं, देखते हैं कितने बजे तक पहुंच जाएंगे अर्धकुंवारी। और सीढ़ियों का उपयोग कम ही करें तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो थकान जल्दी हो जाएगी। तो अभी हम सीढ़ियाँ ही चढ़ रहे हैं, तो देखते हैं शायद 3 बजे तक पहुंच जाएंगे ऊपर। अभी हम अर्धकुंवारी मंदिर परिसर के पास पहुंच चुके हैं और ये है विश्राम हॉल, यहाँ पे वेटिंग कर सकते हैं आप। और यह है डिस्पेंसरी, अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो यहाँ पे मेडिसिन मिल जाती है। और ये है अर्धकुंवारी कॉम्प्लेक्स पूरा। अभी हम अर्धकुंवारी कॉम्प्लेक्स पे हैं और गर्भजून दर्शन की पर्ची लेने आए हैं। तो अभी हमें मिला है 123 नंबर और चल रहा है अभी 70 नंबर, तो 12 घंटे की वेटिंग है। देखते हैं शायद आते वक्त नंबर आ जाए हमारा। और ये देखो सुंदर नज़ारा है अर्धकुंवारी का पूरा। अभी हम अर्धकुंवारी कॉम्प्लेक्स पे हैं और ये है पूरा मंदिर परिसर। तो अभी ग्रुप नंबर 70 चल रहा है और यहाँ पे बहुत सारे लोग विश्राम कर रहे हैं, अपने नंबर का इंतज़ार कर रहे हैं। तो अभी हम जाएंगे भवन के लिए। तो यहाँ पे हमारा नंबर 123 मिला हुआ है, तो अभी तो आएगा नहीं वो, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो हम जाएंगे हिमकोटी मार्ग से, तो सामने रास्ता है, तो चलिए आगे मिलते हैं। जय माता दी। तो यह है शारदा भवन, जिसमें आप निःशुल्क रह सकते हैं। ये धर्मशाला है और ये भी धर्मशाला है भगवती भवन। इसके पीछे शैलपुत्री भवन है, जिसमें आपको 150 रुपीज़ पर पर्सन देना पड़ता है डोमेट्री का। तो अगर वहाँ पे खाली होगी जगह तो आपको मिल जाएगी। और ये पूरा अर्धकुंवारी मंदिर परिसर है और यहाँ पे है कम सूचना और प्रसारण केंद्र है। ये इंक्वायरी काउंटर बना हुआ है। ये अर्धकुंवारी मंदिर है और यहाँ से सभी लोग गुफा से दर्शन करके बाहर आते हैं। जय माता दी। अभी हम चल रहे हैं भवन के लिए, चलो चले। जय माता दी।
आ गया क्या बेटा?
हाँ,
क्या बात।
यह भवन जाने का रास्ता और यह है ताराकोट मार्ग जो नीचे से आता है। यहाँ से ताराकोट मार्ग लंबा पड़ता है, 7.5 किलोमीटर। तो हाँ, अभी हम जा रहे हैं भवन के लिए। अभी हम भवन की तरफ जा रहे हैं हिमकोटी मार्ग से, और यहाँ से भवन 5 किलोमीटर की दूरी पे है। और इस रास्ते पे घोड़े नहीं चलते, तो साफ़ सुथरा रास्ता है, तो ज़्यादातर लोग इसी रास्ते से जाते हैं। और ये प्लेन रास्ता है, चढ़ाई भी नहीं है इस पर ज़्यादा। तो चलिए आपको आगे मिलते हैं। जय माता दी। जय माता दी, जय माता दी, जय माता, जय माता,
जय माता दी, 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 जय माता दी।
जय माता, जय माता दी। तो अभी हम जा रहे हैं भवन की तरफ और यहाँ पे कुछ देर आराम करने के लिए बैठे हैं। और ये हिमकोटी मार्ग है, तो अभी थोड़ी देर में हम फिर से चलेंगे। और अभी ट्रैक पे भीड़ ज़्यादा नहीं है। ये देखिए आने वाले लोग हैं और इधर से काफ़ी कम है जाने वाले। तो अभी हम हिमकोटी पे हैं, डोसा पॉइंट पे। तो हमने यहाँ पे टी ब्रेक लिया और यहाँ पे डोसा भी मिलता है। तो अभी हम यहाँ से जा रहे हैं भवन की तरफ। चलिए चलते हैं। जय माता दी। तो यहाँ पे प्रसाद मिलता है जो माता रानी के भवन पे चढ़ा हुआ होता है। चुन्नी, साड़ी और चोला मिल जाता है आपको। और यहाँ से भवन 3 किलोमीटर की दूरी पे है, ये देखिए। और अभी 3 किलोमीटर और जाना है हमें। भवन 2 किलोमीटर रह गया। तो चलिए हमारे साथ भवन। जय माता दी। भवन की पहली झलक हमें मिल गई है, तो कुछ ही देर में हम भवन पहुंच जाएंगे। यहाँ से अभी भी 1 किलोमीटर है। तो अभी हम जा रहे हैं यहाँ से भवन के लिए। 750 मीटर और हम भवन पहुँचने वाले हैं। आइए। जय माता दी।
जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी।
माता रानी के भवन हम पहुंचने वाले हैं कुछ ही देर में। और ये रास्ता देखिए, यहाँ पे पत्थर गिरने की आशंका है, यहाँ पे रुके ना, कृपया तेज चले यहाँ पे। और यहाँ पे ऊपर जाल भी लगे हुए हैं।
जय माता दी। अभी हम भवन के पास पहुंच गए हैं लगभग, और ये देखिए माता रानी का भवन सामने ही है। और यहाँ पे थोड़ी भीड़ हो चुकी है, तो यहाँ पे भीड़ हो चुकी है थोड़ी। और अभी हम चल रहे हैं भवन की तरफ और दर्शन करते हैं और आपको भी कराते हैं भवन के। जय माता दी। ये है पार्वती भवन, तो यहाँ पे लॉकर मिल जाएगा आपको और यहाँ पे लॉकर की सुविधा है और यहाँ पे आप अपना सामान जमा करके माता रानी के दर्शन करने जा सकते हैं। और यहाँ पे है भेंट शॉप, यहाँ से आप प्रसाद भी खरीद सकते हैं। तो और ये देखिए यहाँ पे रोपवे भी चल रहा है अभी। तो चलिए अभी हम चलते हैं मनोकामना भवन के पास और वहाँ पता करते हैं रूम है या और डोमेट्री है या नहीं है, फिर जाके आगे जाएंगे हम। अभी हम आ गए हैं मनोकामना भवन में और यहाँ पे डोमेट्री मिलती है 150 रुपये में। तो चलते हैं हम पता करने है या नहीं अवेलेबल, फिर आपको दिखाते हैं आगे। जय माता दी। तो अभी हम भवन पे पहुँच गए हैं सागर रत्ना के सामने और स्नो सारी पिघल चुकी है जो 4 तारीख तक हुई थी स्नो यहाँ पे। और ये दर्शनों के लिए लाइन लगी हुई है बहुत ज़्यादा। अभी लाइन में खड़े हो गए सब। अभी थोड़ी देर में भवन पे आरती स्टार्ट हो जाएगी तो दर्शन बंद हो जाएंगे, फिर 8:30 बजे खुलेंगे। तो इन लोगों को बहुत ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ेगा। और अभी हम जा रहे हैं दुर्गा भवन में, वहाँ पता करते हैं डोमेट्री मिल जाएगी, नहीं तो धर्मशाला में ही रुकना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे हाउसफुल चल रहा है। मनोकामना में तो बुकिंग है पूरी फुल। ये है स्काई वॉक, तो यहाँ से अभी नया बना है, दर्शन करने सभी लोग यहाँ से जाते हैं। दिखाते हैं आपको पास से। ये देखिए कितना सुंदर बना हुआ है। तो यहाँ से सभी लोग दर्शन करने जाते हैं और यहाँ से वापस आते हैं। जय माता दी। ये है स्काई वॉक और माता रानी के भवन का नज़ारा बहुत ही सुंदर है। इस टाइम शाम के 6 बज गए हैं और ये देखिए पूरा गोल्डन गोल्डन दिख रहा है माता रानी का भवन। तो यहाँ भवन पे काम चल रहा है और ये टीन शेड लगाई जा रही है, पूरा कवर हो रहा है, नया चेंज किया जा रहा है, नया लग रहा है सब कुछ। और अभी दर्शन बंद हो चुके हैं, आरती की तैयारियाँ चल रही है भवन पे।
और अभी हम चल रहे हैं दुर्गा भवन की तरफ। तो अभी रोपवे बंद हो चुका है और अभी हम भवन पे पहुंच चुके हैं। दुर्गा भवन ये रहा सामने, और यहाँ से रूम नंबर 8 और 4 में जा सकते हैं और ऊपर ही कालिका भवन भी है। तो अभी हम जा रहे हैं दुर्गा भवन के अंदर। अभी हम हैं दुर्गा भवन में और यहाँ पे अटका आरती के काउंटर बने हुए हैं और हेलीकॉप्टर की टिकट मिलती है और इंक्वायरी भी कर सकते हैं आप। तो डोमेट्री अभी हमने पता की है तो बोल रहे हैं कि अभी फुल है, ऑनलाइन चेक करने के लिए बोला इन्होंने। और जो धर्मशाला है दुर्गा भवन की वो 7 बजे खुलेंगे गेट। तो अभी सभी लोग वेट कर रहे हैं यहाँ पे, देखिए बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे हैं 7 बजने का, तब खुलेगा। सभी लोग यहाँ पे फिर विश्राम करेंगे अंदर जाके। और ये सामने तृप्ति भोजनालय भी है। यहाँ पे दुर्गा भवन के गेट खुलने वाले हैं तो सबको लाइन में खड़ा कर दिया गया है और कुछ ही देर में एंट्री दे देंगे शायद। और ये देखिए अभी गार्ड है यहाँ पे, गेट खोलने वाले हैं क्योंकि ठंड बढ़ती जा रही है। अभी हम दुर्गा भवन के धर्मशाला में पहुँच गए हैं, गेट खुल गए हैं और देखिए लॉकर बने हुए हैं सामने और ये गद्दे बिछा दिए गए हैं। जब मैं मार्च में नवरात्रों में आया था तो गद्दे नहीं बिछे थे, सर्दियों में गद्दे बिछा दिए गए हैं। काफ़ी अच्छी सुविधा दी जा रही है श्राइन बोर्ड के द्वारा। तो अभी हम यहाँ से स्नान करके फिर रात को जाएंगे गुफा के दर्शन करने, जब गुफा खुल जाएगी। अगर माता रानी की इच्छा होगी तो हम पुरानी गुफा से दर्शन कर पाएंगे आज। तो चलिए आपको आगे मिलते हैं। जय माता दी। अभी हम हैं दुर्गा भवन में और ये धर्मशाला है दुर्गा भवन की। तो नहा धो के हम तैयार हो चुके हैं और जा रहे हैं माता रानी के दर्शन करने के लिए। तो 10 बज गए हैं, अभी हम लॉकर में सामान जमा कर देंगे और ताला लगा देंगे। तो यहाँ से दर्शन करके फिर आएंगे, यहाँ पे विश्राम करेंगे और सुबह भैरव बाबा के दर्शन करने जाएंगे। तो जय माता दी। अभी हम दर्शन करके बाहर आ चुके हैं और हमारे दर्शन बहुत ही अच्छे हुए हैं प्राचीन गुफा से। तो ये है दुर्गा भवन, यहाँ पे हम रुके हुए हैं और दर्शन करने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा। प्राचीन गुफा से काफ़ी अच्छे दर्शन हुए। और ये देखिए अभी खाली पड़ा हुआ है पूरा। तो प्राचीन गुफा बंद हो चुकी है, अब कल सुबह खुलेगी 11:30-12 बजे। तो भीड़ हो गई थी इसीलिए बंद हो गई है। तो अब सभी लोग दर्शन जल्दी जल्दी कर रहे हैं क्योंकि देखिए कोई भी लाइन में नहीं है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ आगे कहाँ तक है दर्शन होते हैं कैसे। तो यहाँ से सभी लोग दर्शन करके वापसी आते हैं गुफा माता रानी के। तो ये देखिए ये है बाहर जाने का रास्ता। तो यहाँ से सभी लोग दर्शन करने जा रहे हैं माता रानी की गुफा में। तो ये सीढ़ियाँ हैं यहाँ से और यहाँ से एंट्री हो जाती है।
ये है राम मंदिर और सामने नीचे है शिव गुफा। और यहाँ से सभी लोग आ रहे हैं दर्शन करके वापस। तो भवन पे यहाँ डिस्पेंसरी भी है, अगर किसी को कोई दिक्कत होती है तो आप यहाँ पे मेडिसिन भी ले सकते हैं। तभी ज़िंदगी में पहली बार मैं माता रानी के एक ही दिन में दो बार दर्शन करके आया हूँ। एक बार प्राचीन गुफा से और एक बार आया हूँ नॉर्मल वाले रास्ते से। तो हमारे दर्शन बहुत अच्छे हुए दोनों बार। और भीड़ थोड़ी बढ़ गई थी इसलिए दोबारा लाइन में लगा था, तो प्राचीन गुफा बंद हो गई थी इस टाइम। तो अभी दर्शन होके मैं बाहर आ गया हूँ। अभी हम हैं तृप्ति भोजनालय के पास और चलिए यहाँ से आगे चलते हैं दुर्गा भवन में, फिर रेस्ट करते हैं, फिर सुबह जाएंगे हम भैरव बाबा के दर्शन करने। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में। जय माता दी।